आप देख रहे हैं फिल्मी बीट टीवी अक्रिस नराइनी शास्ती नी शादी को लेकर बड़ा खुलासा किया है जी हाँ हमेशा अन्मारिक का टाग रखने वाली नराइनी ने अपने परसनल लाइफ से जुड़ा एक चोका देने वाला फैसला जग जाहिर कर दिया है नराइनी ने हाली में शादी को लेकर खुलासा किया है वो पिछले डेट साल से शादी शुदा है उन्होंने अपने बॉर्फरेंट स्टीवन ग्रेवर से शादी की थी जो की ब्रिटिश नागरिक है नराइनी ने एक इंटिव्य के दरान ये साफ किया है कि हम दोनों कभी भी शादी नहीं करना चाहते थे लेकिन एक दिन अच्छानक शादी के बारे में सोचा और हमने दूसरे दिन रिजिस्टर में जाकर शादी कर ली ये शादी सिर्फ इसलिए की ताकि हम हमेशा एक दूसरे के साथ रह सकें ये तोड़ा अजीब है लेकिन ऐसा ही हुआ मैं तो शादी के लिए जीन्स टी शिर्ट पहन कर चली गई थी शादी में सिर्फ मेरी मा और सिर्फ कुछ क्लोस फ्रेंच शामिल हुए थे शादी के बारे में आगे नराइनी ने ये भी कहा मैं और टोनी समझ आते थे ताकि अपनी शादी को लेकर सहज हो जाए और अब हम इस विचार से सहज हैं बता दे कि टोनी के साथ शादी के बंधन में बनने से पहले नराइनी बिग बॉस दस के कंटेस्टन्ट रहे गौरफ चोपड़ा के साथ रिलेशनिशिप में थी दोनों हमेशा एक साथ कई पार्टियों में साथ साथ नजर आते थे और तो और दोनों ने एक कपल के तौर पर नचपलिये के सीजन दो में हिस्सा लिया था इसके बाद दोनों अलग हो गए लेकिन आज भी वो एक दूसरे के फ्रेंड्स है फिलहाल इस विडियो में बस इतना ही बॉलिवूड और टेलिविजिन की तमाम बड़ी कबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं फिल्मी बीट